नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel खुशबू टेक में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी end screen लगाने का तरीका और end screen आखिर है क्या और ये हम अपना वीडियो में कैसे लगा सकते हैं। सारा कुछ इस वीडियो में पूरा डिटेल में बताऊंगी, तो वीडियो को पूरा देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें ताकि आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए अब बात करते हैं ये end screen है क्या। तो देखिए, आप किसी भी क्रिएटर का वीडियो देखते हैं और वीडियो को ख़त्म होने तक देखते हैं, मतलब कि पाँच मिनट का वीडियो है और वो वीडियो आप पूरा पाँच मिनट देखते हैं और लास्ट में जाकर देखेंगे तो उनका स्क्रीन पे आपको साइड साइड में आ, दो वीडियो दिखाई देगा या फिर एक वीडियो रहता है या फिर दो वीडियो रहता है और उनका चैनल का लोगो भी रहता है उसी वीडियो के लास्ट में। तो अगर आप उस पर क्लिक करते तो वो वीडियो अपने आप चलने लगता है। तो यही होता है end screen, जो कि जो वीडियो हम अपना वीडियो के आ, लास्ट में लगाते हैं और जैसे ही आ, कोई भी क्रिएटर उस पर क्लिक करता है तो वो वीडियो चलने लगता है। ये हम अक्सर व्यूज़ पाने के लिए लगाते हैं और जिन लोगों ने आपका पुराना वीडियो नहीं देखा है वो आके अगर वहाँ पे आपका वीडियो शो हो रहा है तो वो वीडियो क्लिक करके वो वीडियो भी देख सकते हैं। इससे क्या होगा, आपका वीडियो पे व्यूज़ आएगा और चैनल भी ग्रो होगा। तो अब मैं आपको बताऊंगी कि आप ये end screen अपना वीडियो में कैसे लगा सकते हैं। तो ये मैं अपना मोबाइल के स्क्रीन पे करके दिखाऊंगी। तो चलिए अब मैं आपको आ, अपना स्क्रीन पे दिखाती हूँ कि कैसे आप अपना वीडियो में end screen लगा सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हम आ गए हैं अपना मोबाइल के स्क्रीन पे। यहाँ पे हम अपना क्रोम ब्राउज ओपन करेंगे। क्रोम ब्राउज ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्च करेंगे YouTube dot com. YouTube dot dot com search करने के बाद यहाँ पे आपका चैनल खुल जाएगा। आपका अगर चैनल लॉगिन नहीं है तो अपना यूट्यूब चैनल लॉगिन कर ले। उसके बाद आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे डेस्कटॉप साइट का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको डेस्कटॉप साइट पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद कुछ इस तरह का शो होगा। तो यहाँ पे देखिए इंग्लिश हिंदी करके दिखा रहा है, तो अगर आप इंग्लिश में इंटरेस्टेड है तो इंग्लिश सेलेक्ट करके क्रॉस कर सकते हैं या फिर हिंदी भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको अपना लोगो पे क्लिक करना है। लोगो पे क्लिक करने के बाद your channel करके ऑप्शन आएगा, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए कस्टमाइज चैनल करके लिखा हुआ है, तो कस्टमाइज चैनल पे आपको क्लिक करना है। कस्टमाइज चैनल पे क्लिक करने के बाद इस तरह का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे देखिए आपका लोगो का नीचे सेकंड वाला ऑप्शन है। लोगो के नीचे देखेंगे फर्स्ट और सेकंड, मतलब कि यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे तो कंटेंट लिखा हुआ आएगा। तो यहाँ पे कंटेंट पे क्लिक करेंगे तो आपका वीडियो आ जाएगा। जितना भी वीडियो आपने अपलोड किया है सारा वीडियो यहाँ पे आ जाएगा। तो आप जिस वीडियो में आ, End screen लगाना चाहते हैं उस वीडियो पे क्लिक कर सकते हैं। क्लिक करने के बाद पेंसिल का आइकन पे आप क्लिक कर सकते हैं। तो उसके बाद इस तरह पेंसिल का आइकन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए End Screen का एक ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ पे देखेंगे साइड में तो, तो आपको End Screen पे इस तरह क्लिक करना है। तो देखिए जैसे ही आप End Screen पे क्लिक करेंगे इस तरह का आपका वीडियो आ जाएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे ऑलरेडी End Screen लगाया है, तो मैं फ़िलहाल इसको डिलीट कर देती हूँ। डिलीट करके आपको फिर से करके दिखाती हूँ कि आपको अपना चैनल पे End Screen kaise lagana hai। तो देखिए इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए एलिमेंट्स करके है यहाँ पे, और यहाँ पे एग्जाम्पल भी दिया हुआ है। और यहाँ पे देखिए तीन वीडियो का ऑप्शन है, मतलब कि यहाँ एक वीडियो है, साइड में दो वीडियो है और यहाँ पे बीच में देखेंगे तो एक लोगो है। अगर आप ये वाला लगाना चाहते हैं तो सेम इसी तरह यहाँ पे इस तरह देखेंगे तो इस तरह का आ जाएगा। और अगर इसको डिलीट करते हैं, डिलीट का ऑप्शन पे क्लिक करके, तो यहाँ पे देखेंगे और भी यहाँ पे ऑप्शन दिखाता है, दो वीडियो सिर्फ लगा सकते हैं या फिर एक वीडियो और अपना लोगो लगा सकते हैं, या फिर यहाँ पे पहले लोगो और उसके बाद वीडियो लगा सकते हैं, या फिर ऊपर में दो गो आप वीडियो लगा सकते हैं, या फिर दोनों साइड में यहाँ और यहाँ वीडियो और बीच में फिर लोगो लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आप जो भी सेलेक्ट करना है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं इसमें फ़िलहाल ये लास्ट वाला सेलेक्ट कर रही हूँ, मतलब फर्स्ट वाला सेलेक्ट कर रही हूँ। यहाँ पे देखिए साइड में दो वीडियो है और ये साइड में एक वीडियो है, बीच में लोगो है, तो ये सेलेक्ट हो गया है। और उसके बाद आपको जो भी वीडियो लगाना चाहते हैं ये प्लस का आइकन पे इस तरह क्लिक करके यहाँ पे जो भी आपको वीडियो पसंद है वो वीडियो आप यहाँ पे लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी सेट करके रखा है कि मुझे यही वीडियो हमेशा लगाना है, तो मैंने ये सेट किया है। आप भी यहाँ पे देखिए मोस्ट रिसेंट अपलोड करके आया है, इस पर क्लिक करके डॉट पे मोस्ट रिसेंट अपलोड मतलब कि जो भी अभी अभी वीडियो अपने अपलोड किया है और जो भी फेमस वीडियो है वो आपको यहाँ पे अपने आप शो होगा। तो इसी तरह इसी तरह आप भी आ, अपना वीडियो में End Screen लगा सकते हैं। तो यही तरीका है, इसी तरीका से आप भी अपना चैनल पे End Screen लगाएं।
तो इसी तरह आप अपना वीडियो में End Screen लगा सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.